पेसियोल मतलब आप किसी को फूल देते हैं, I love you बोलते हैं, कुछ भी बोलते हैं, तो पेश करते हैं इसी को पकड़ करके, डंडिये पकड़ के तो पेश करते हैं, तो ये याद हो गया पेसियोल, ठीक है। नमस्कार दोस्तों, Dekho Sikho Study में आप सभी लोगों का स्वागत है दोस्तों। यहाँ पर दोस्तों फूल से संबंधित जो भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनते हैं, हर एक क्वेश्चन अब आप कर लेंगे इस वीडियो को ध्यान से देखने के बाद, ठीक है। तो पूरा वीडियो ट्रिक के साथ हमने बताया कि कैसे कैसे चीज़ों को याद करना है, इंग्लिश टर्म को कैसे याद करना है, कैसे किसको क्या कहते हैं, कोरोला किसको कहते हैं, ये सब चीज़ें कैसे याद हो गई एग्जाम में आएगा तो, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहले स्टार्ट करते हैं लेक्चर। तो यहाँ पर है आपका फ्लावर, यानी फूल के अध्ययन को क्या कहते हैं, ये एग्जाम में आता है। तो एंथ्रोलॉजी क्या कहते हैं, एंथ्रोलॉजी होता है। और दोस्तों यहाँ पर ये बात आती है कि अगर फूल बन रहा है तो पौधे में तो ये क्या होता है, तो दोस्तों ये पौधे का जनन अंग है, मतलब इससे एक पौधा अपनी पीढ़ी से मतलब अगली पीढ़ी में जाता है, यानी फूल से आपका फल बनेगा, फल से फिर आपका बीज यानी अगला आपका पौधा तैयार होगा, ठीक है। तो ये क्या है, फूल से दोस्तों फलों का निर्माण होता है, ठीक है। अब फूल के भाग, इससे रिलेटेड काफ़ी क्वेश्चन आता है कि वर्तिकाग्र क्या होता है, अंडकोश क्या होता है, परागकोश क्या होता है, अण्डाशय क्या होता है, ये सब चीज़ आता है। तो दोस्तों यहाँ पर देखेंगे इसके चार भाग होते हैं मुख्यतः। कौन कौन से दोस्तों, बाह्य दलपुंज, और इसको दोस्तों कैलिक्स कहते हैं। ये इंग्लिश टर्म भी मैं आपको याद करने का ट्रिक बताऊंगा, यही तो मेन है, यही ट्रिक मैं आपको बताऊंगा, लेकिन पहले आप देख लीजिए कौन कौन से भाग होते हैं। बाह्य दलपुंज होता है, दलपुंज यानी कोरोला होता है, और पुमंग होता है, और जयांग होता है। कैसे ये सब चीज़ याद होगा, तो दोस्तों देखिए सबसे पहले जो बाह्य दलपुंज होता है इसको समझ लीजिए, फिर याद कराने का ट्रिक मैं आपको नीचे बताया हूं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर जो है बाह्य दलपुंज मतलब सबसे पहले एक फूल है, फूल की दोस्तों ये डंडी होती है, क्या होती है, सबसे पहले ये डंडी होती है, उसी में फूल लगा हुआ होता है। तो इसको क्या कहते हैं, इसको जो है वृंत कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं, वृंत कहते हैं दोस्तों, या पेसियोल कहते हैं। तो कैसे याद करेंगे पेसियोल किसको कहते हैं, ये वृंत तो आएगा नहीं, हो सकता है पेसियोल ऐसे ही लिखा हुआ आ जाए या फिर इंग्लिश में आ जाए। तो कैसे याद करते हैं, देखिए पेसियोल मतलब आप किसी को फूल देते हैं, I love you बोलते हैं, कुछ भी बोलते हैं, तो पेश करते हैं इसी को पकड़ करके, डंडिये पकड़ के तो पेश करते हैं, तो ये याद हो गया पेसियोल, ठीक है। पेश कर रहे हैं, I love you बोल रहे हैं, कुछ भी कह रहे हैं, तो दोस्ती के लिए भी कह रहे हैं, तो क्या करते हैं, फूल को पेश करते हैं, ठीक है। तो पकड़ करके करते हैं, तो वृंत को क्या कहते हैं, पेसियोल करते हैं। याद हो गया, ये याद नहीं कराना पड़ेगा। चार भाग ये होते हैं, ये मेन होते हैं फूल के, ठीक है। पेसियोल हो गया। अब दोस्तों जो है पुष्पासन ये होता है, ये हरा वाला आप देख रहे हैं, पुष्पासन ये होता है, डार्क हरा का जो है पुष्प आसन। पुष्पासन मतलब फूल जिस पर बैठा हुआ है, ठीक है। फूल आसन मतलब क्या होता है, आसन मतलब होता है बैठना, आसन मतलब क्या होता है, बैठना। तो फूल जिस पर बैठा हुआ है पुष्पासन, ये भी याद हो गया। अब यहां पर दोस्तों बाय यहां से स्टार्ट होता है फूल का भाग, ठीक है।
बाह्य दलपुंज मतलब ये जो हरा वाला होता है, ये हरा हरा जो इसमें होता है टमाटर के ऊपर वाले की तरह, तो दोस्तों ये क्या है, ये इसको कहते हैं बाह्य दलपुंज। तो दोस्तों जब फूल स्टार्ट होता है या फिर जो है कली के माध्यम में होता है, तो आपको समझा देते हैं, थोड़ा नीचे लेके आते हैं। कली के माध्यम में जब आप फूल को इस तरह देखे होंगे, जब ये कली के माध्यम होता है तो क्या होता है इसमें दोस्तों, ये जो है एकदम पकड़ा होता है, ये क्या होता है, पकड़ा होता है, कली के तरह पकड़ा होता है, तो इसको क्या कहते हैं, कलिक्स कहते हैं। क्या कहते हैं, कैलिक्स कहते हैं। याद हो गया। कली को दोस्तों जोर से ये पकड़ा होता है, यही हरा वाला, ठीक है, यही हरा वाला जो आपका ऐसे ऐसे मिर्चे की तरह निकला हुआ है नीचे, ये आपका पकड़ा हुआ होता है, तो इसी को हमने यहाँ पर डिनोट किया है। तो दोस्तों ये जो है कैलिक्स, इसको कहते हैं बाह्य दलपुंज, कली को पकड़ा होता है इसलिए कैलिक्स कहते हैं। याद हो गया, ये भी ट्रिक से याद हो गया। आगे देखते हैं, आगे दोस्तों, आगे दोस्तों इसका दलपुंज, दलपुंज मतलब उसका दल, फूल का दल, दल मतलब क्या होता है, दल मतलब दोस्तों इसका जो है भाग होता है, ठीक है। दलपुंज मतलब क्या है, भागों से बना हुआ जो ये जगह है इसको दलपुंज कहते हैं। भाग मतलब दोस्तों इसको देखिए ध्यान से, इसको कहते हैं कोरोला। क्या कहते हैं, कोरोला कहते हैं। लेकिन इसको याद कैसे करेंगे, कोरोला को याद करने का जो ट्रिक है ये देखिए हमने यहाँ पर बनाया है। कोरोला से हमको पता चलता है फूल का कलर, ठीक है, रंग पता चलता है, कलर पता चलता है। यही तो आप किसी भी चीज का क्या देखते हैं, पंखुड़ी देखते हैं, पंखुड़ी में पंखुड़ियों के जो समूह है इसी को कोरोला कहा जा रहा है, दलपुंज कहा जा रहा है, ठीक है। तो कोरोला हमको कलर बताता है, इसलिए हम जो है दलपुंज कहते हैं या फिर कोरोला कहते हैं। तो इंग्लिश टर्म याद हो गया कोरोला, ठीक है, कलर बताता है कोलोरा। अभी आप बता देंगे, एक एक चीज आप बता देंगे। अब देखिए पेसियोल पेश करते हैं, ठीक है, ये पुष्पासन पुष्प बैठा हुआ है, इसे इसे पेसियोल से इससे नहीं आता है प्रश्न, प्रश्न दोस्तों आपके फूल्स के अंदर से ही आता है। तो बाह्य दलपुंज कैलिक्स, कैलिक्स मतलब कि ये कली को पकड़ा हुआ है इसलिए इसको क्या कहेंगे, कैलिक्स कहेंगे, ठीक है। अब याद हो गया बाह्य दलपुंज, बाहरी सबसे पहले यही है, कली के माध्यम जब ये रहता है तो बाहरी सबसे पहले यही तो रहता है, ठीक है। बाह्य दलपुंज याद हो गया। अब यहाँ पर दलपुंज यानी कोरोला, कलर का हमको पता चलता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब दोस्तों ये है पुमंग, पुमंग को कैसे याद करेंगे, तो पुमंग ये जो है आपका लाइन की तरह आया हुआ है और यहाँ पर गोल सा है, देखिए यहाँ पर लाइन से आया हुआ है, गोल सा है। तो दोस्तों इसको याद करना कोई भी ट्रिक नहीं है, लड़कों का ऐसा होता ही है, पुमंग ऐसे आप याद कर सकते हैं, अलग सा लंबा सा है और यहाँ पर जो है गोल सा है, ठीक है। तो ये क्या है, पुमंग है। पुमंग क्या है, ये दोस्तों जो है कह सकते हैं कि जो है पुरुष भाग है, मेल ये है, ठीक है। साथ ही साथ दोस्तों जो है आप ये वाला पार्ट देख रहे हैं, पुमंग को याद करने में इसमें भी, भी भाग होता है, आगे हम देखेंगे क्या क्या भाग होते हैं, इनको भी देखेंगे। साथ ही साथ दोस्तों जो है जयांग, जयांग दोस्तों ये स्त्री पार्ट होता है, ठीक है, मतलब कि पुष्प का फूल का स्त्री पार्ट होता है। तो इसको कैसे याद कर सकते हैं, आप देख रहे हैं इसको कैचिंग की तरह ये लगा हुआ है और सुराही की तरह बना हुआ भी है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर ये जो है परागण अंदर जाएगा तभी ये कैच की कैच करेगा, तभी तो कैच करेगा। और दोस्तों ये जो है आपका जो क्या है पुरुष भाग है, इसमें दोस्तों परागकण होते हैं, अभी नीचे हम समझेंगे, ठीक है, इसको पुमंग को और जयांग को, ठीक है। चलिए तो दोस्तों हमने यहाँ से आपको वो समझा दिया था कि जो है कैलिक्स यानी बाह्य दल यानी बाहरी सबसे पहले कली के माध्यम में रहता है, तो क्या रहता है सबसे बाहरी रहता है, तो बाह्य दल पुंज इसको कहते हैं, ठीक है। इसको इंग्लिश में कैलिक्स कहते हैं क्योंकि कली को जोर से पकड़ के रहता है, ठीक है। चलिए ये समझ में आ गया। अब दलपुंज यानी कि दोस्तों आप समझ ही रहे थे, या फिर कोलोरा मतलब कि आपको कलर का पता चलता है, रंग का पता चलता है। अब यहाँ पर दोस्तों एक पेटल आता है, पेटल एक वर्ड यूज किया जाता है। पेटल किसको कहते हैं? देखिए जो एक इसमें से रहेगा ना, कोरोला का दो, दोस्तों जो एक इसमें से रहेगा पंखुड़ी, उसी को पेटल कहते हैं। प से पंखुड़ी है, प से पेटल है, ये भी आप बता देंगे, ठीक है। ऑप्शन सब कुछ आपको एग्जाम में मिलेगा, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर दोस्तों पुमंग और जो है जयांग को समझ लेते हैं। पुमंग, पुमंग ये वाला भाग है, टोटल इस भाग को पुमंग कहते हैं। अब इसमें तीन भाग है, तीन पार्ट है इसमें दोस्तों। जो ये, ये आपका जो तार की तरह गया है, इसको तंतु, फिलामेंट या पुंकेसर कहते हैं, ठीक है। बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि पुंकेसर और स्त्रीकेसर बस दो ही होता है, ऐसा नहीं है। देखिए ध्यान दीजिए, यहाँ पर फिलामेंट की तरह ये है, तो इसको देखिए यहाँ पर हमने यहाँ पर फिगर बनाया है एक तार की तरह, तो बिल्कुल याद हो जाएगा, फिलामेंट कहते हैं या फिर तंतु या फिर पुंकेसर आपको दिख जाएगा, ठीक है। साथ ही साथ ये गोल वाला भाग एक है यहाँ पर, ये वाला देखिए गोल वाला भाग है, इसको परागकोश कहते हैं या फिर एंथर, ठीक है। परागकोश हिंदी में याद करेंगे, परागकोश इसको कहते हैं। कोश मतलब एक जगह, क्या है इसमें परागकण होते हैं, इसलिए इसको परागकोश कहते हैं। जगह है जिसमें परागकण होते हैं। तो देखिए परागकण कौन से हैं, ये डॉट डॉट वाले, यानी इसके अंदर जो डॉट डॉट वाले हैं ये परागकण है। यानी याद हो गया फिलामेंट की तरह ये रहेगा, मतलब तंतु की तरह या फिर पुंकेसर कहेंगे। गोल वाला कोश है, जगह है, ठीक है। साथ ही साथ अगला जो है आपका परागकण यानी डॉट डॉट, उसमें जो है परागकण है, ठीक है। अब यहां पर अगला जो भाग है जयांग, ठीक है। जयांग में दोस्तों क्या है, इसमें भी तीन भाग है, इसमें भी तीन भाग था, तीन भाग है दोस्तों। कौन कौन सा, इसमें वर्तिकाग्र जो है ऊपर वाला है, वर्तिकाग्र, काग्र मतलब कि दोस्तों कग मतलब कहते नहीं है, ये एकाग्र है मतलब अलग है, आप गांव में सुने होंगे एकाग्र है ये, एकाग्र, तो वही ऊपर जो है आपका ग्रह, इसको जोड़ लीजिए, और बीच में जो है वर्तिका कहते हैं इसको, बीच वाले को वर्तिका कहते हैं, उसके ऊपर जो एकाग्र है उसको क्या कहते हैं, वर्तिकाग्र कहते हैं, ठीक है। जो एकाग्र है उसको वर्तिकाग्र कहते हैं, ठीक है, स्टिग्मा कहते हैं। और दोस्तों जो है बीच वाला जो स्थान है इसको क्या कहते हैं, स्टाइल कहते हैं, स्टाइल कहते हैं। वर्तिकाग्र कहते हैं किसको, ऊपर वाले को, नीचे मतलब बीच वाले को वर्तिका कहते हैं, और नीचे वाले को क्या कहते हैं, जो अंडा की तरह है उसको अण्डाशय कहते हैं। नीचे क्या है, अंडा की तरह है तो इसको अण्डाशय कहते हैं। ये जो है फीमेल पार्ट है और ये जो है आपका मेल पार्ट है फूल का, ठीक है। इसको ओवरी नीचे वाले को ये वर्तिकाग्र माने स्टाइल हो गया, और वर्तिकाग्र माने स्टिग्मा कहते हैं ये, ठीक है। एकाग्र है इसलिए वर्तिकाग्र, वर्तिका बीच में, और ओवरी यानी अंडा, अण्डाशय जो है जो अंडे की तरह नीचे है, ठीक है। यहाँ पर आपको जो है पुंकेसर आपको याद हो गया, फिलामेंट तंतु की तरह है, बीच में कोश है, मतलब परागकोश हो जाएगा और अंदर आपके परागकण भरे हुए हैं। तो सब कुछ आपको याद याद हो गया। ये पेटल वाला भी याद रखिएगा, पेटल मतलब एक पंखुड़ी रहेगा, पेटल कहेंगे। कोरोला कैसे होगा, आपका कलर रहता है, कलर मतलब कि आपका दलपुंज हो गया। कली, कली यानी कि कलिक्स कहते हैं, बाहर यानी बाहरी, मतलब ये कली में जब रहता है तो यही पकड़ करके बाहर में रखता है, ठीक है। फूल जब कली के माध्यम रहता है, सब कुछ आपको यहाँ पर याद हो चुका है। इससे डिटेल चीज आपको देखने को मिलेगा जब हम परागण करवाएंगे तब, ठीक है। वो दोस्तों आपको फल के लेक्चर में मिलेगा। वीडियो को अधिक से अधिक लाइक शेयर कीजिए और ऐसे ही वीडियोस को देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दीजिए। कमेंट बॉक्स में अपने सुझाव सजेशन जरूर जरूर दीजिए। हमारा वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। Please like and share.